प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Knowledge Plan पर। और Knowledge Plan पर हमने स्टार्ट किया NCERT Mathematics की सीरीज, जिसमें हम सबसे पहले टेंथ प्लस वन और प्लस टू क्लास के मैथमेटिक्स को सोल्व कर रहे हैं। और ये सीरीज सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो सीबीएसई बोर्ड से हो या अन्य किसी बोर्ड से। और इसी सीरीज के अंतर्गत आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं टेंथ क्लास का जो चैप्टर नंबर 13 है, जिसका नाम है सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम्स, उसके Exercise 13.2 को। तो Exercise 13.2 को स्टार्ट करने से पहले जिन विद्यार्थियों ने अभी तक Knowledge Plan चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने साथियों के साथ शेयर करें, कमेंट करें और लाइक करें। तो चलिए देखते हैं आज का काम Exercise 13.2। तो पहला ही समय बच्चों क्या है, a solid in the shape of a cone standing on a hemisphere with both their radii being equal to 1 centimetre and height of the cone is equal to its radius, find the volume of the solid in terms of pi. <clears throat> तो देखिए क्या है इसमें। <clears throat> तो इसमें है बच्चों पहला क्वेश्चन है जो आपका Exercise 13.2 का, आपके पास क्या है, आपके पास है एक सॉलिड, किस फॉर्म में है, नीचे से कैसा बच्चों, हेमिस्फीयर है, तो नीचे से इस शेप में है और उसके ऊपर जो है वो क्या है, उसके ऊपर है एक कोन। तो नीचे से ये हेमिस्फेरिकल है, तो हेमिस्फीयर इस प्रकार से बनेगा आपका, यानी कि आपका जो स्फीयर है उसका आधा पार्ट एक प्रकार से एक कटोरा सा बन गया। और इसके ऊपर क्या रखा हुआ है, इसके ऊपर रखा है एक कोन, इस प्रकार का है ये आपका पूरा का पूरा सॉलिड, ठीक है। अब इसमें कहता क्या है, दिया क्या है इसमें, देखिए भाई दोनों की, चाहे कोन की बात करें या फिर आप हेमिस्फीयर की बात करें, दोनों की जो रेडियस है, रेडियस कितनी है, वो है 1 सेंटीमीटर ईच, तो प्रत्येक की 1 सेंटीमीटर है यहां पर, ठीक है। और जो कोन है, कोन की जो हाइट है ये तो है 1 सेंटीमीटर रेडियस, तो अब कोन की जो हाइट है वो कितनी है, हाइट ऑफ कोन क्या है, <clears throat> इसकी रेडियस के इक्वल, यानी कि ये भी क्या है 1 सेंटीमीटर। अब ये जो पूरा का पूरा आपका सॉलिड बनता है, आपको क्या निकालना, find the volume of the solid in terms of pi, आपको इसका वॉल्यूम निकालना पाई के टर्म्स में। तो देखिए बच्चों कैसे निकालेंगे, पाई में आंसर निकालना आपको। तो वॉल्यूम निकालने के लिए volume of solid, volume of solid कैसे निकाल लेंगे आप लोग, आप इस पूरे सॉलिड का वॉल्यूम कैसे निकाल लेंगे, volume of hemisphere, volume of hemisphere plus क्या कर देंगे, दोनों का जोड़ देंगे, प्लस वॉल्यूम ऑफ क्या, कोन। तो दोनों का जोड़ करके पूरे के पूरे इस बर्तन का या इस सॉलिड का वॉल्यूम निकल जाएगा। तो बच्चों हेमिस्फीयर का वॉल्यूम कैसे निकालते हैं आप, नीचे वाले का, इसका निकलेगा two by three pi r cube, और प्लस जो कोन है उसका कैसे निकालते हैं आप, इसका निकालते हैं one by three pi r square h. अब ये सारी वैल्यूज रख दीजिए, पाई कॉमन निकाल लीजिए, पाई भी कॉमन निकल जाएगा और वन बाई थ्री भी कॉमन निकल जाएगा, ये दोनों निकल गए। अब और क्या निकलता है, क्योंकि आर सेम है तो आर स्क्वायर भी कॉमन निकलता है दोनों में से, तो बचेगा क्या बच्चों, एक तो टू बच गया और एक आर बच गया यहां पर, तो, तो टू आर और प्लस में यहां क्या बचता है, देखिए यहां बचता है आपके पास एच, और एच है, <clears throat> एच को ऐसे ही लिख लीजिए, चलो अभी तो क्या बन गया आपके पास, आपके पास pi as it is, one by three अब भी आपका एज इट इज, आर क्या है दोनों की, आर है वन सेंटीमीटर ईच, तो वन का स्क्वायर वन ही आ गया, वन, और इंटू में टू इंटू आर यानी कि टू इंटू वन टू, और प्लस में एच क्या है कोन की, वन है, तो यहां पर वन रख दीजिए, तो प्लस वन, तो ये क्या बना बच्चों, ये हो गया आपके पास पाई बाई थ्री लिख सकते हैं ना इसको, पाई बाई थ्री, और यहां देखिए two plus one three, three into one यानी कि थ्री, तो थ्री से आपका थ्री कैंसिल, तो बचा क्या आपका सिर्फ पाई, और इसके आगे क्योंकि ये जो थी आपकी रेडियस और हाइट सेंटीमीटर में थी, तो आपका आंसर किस में आएगा, सेंटीमीटर, और क्योंकि ये वॉल्यूम है तो सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा, तो बस यही आपका आंसर होगा। तो आप तो जो दूसरा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकंड में ये कहता है कि आपके पास क्या है, एक रचेल नाम का लड़का है, इंजीनियरिंग का स्टूडेंट है, और वो क्या काम करता है बच्चों, उसके पास क्या है, एक सिलेंड्रिकल क्या है, Rachel an engineering student was asked to make a model shaped like a cylinder with two cones attached at its two ends by using a thin aluminium sheet. तो देखो, तो कैसा मॉडल बनाने के लिए कहा गया उसको, भाई दोनों मतलब क्या है, उसके पास एक सिलेंडर है, सबसे पहले उसके पास बीच से जो उसका जो मॉडल का आकार है, शेप है, वो कैसी है, वो सिलेंडर है, और दोनों तरफ इसके दोनों जो एंड्स हैं सिलेंडर के, यहां पर क्या जोड़े गए हैं, यहां कनेक्ट किए गए हैं दो कोन, इस प्रकार से दो कोन कनेक्ट कर दिए हमने, ठीक है, ऊपर भी और नीचे भी। इस प्रकार का एक मॉडल बनाना है, बनाया है रचेल ने, ये है इस प्रकार से, ठीक है। अब क्या करते हैं, इस प्रकार से इसकी हाइट भी बना लेते हैं दोनों की, तो ये हो गया इसका सेंटर और दोनों का, और ये हो गई दोनों की रेडियस, और ये हो गई सिलेंडर की हाइट यहां पर, ठीक है। अब देखते हैं ये क्या कहता है। अब कहता है इस प्रकार का मॉडल है उसका, और कहता है the diameter of the model is three centimetre and its length is twelve centimetre. तो देखो इसका जो डायमीटर है वो क्या है, वो है थ्री सेंटीमीटर। तो इसका मतलब ये जो है ये कितनी हुई, रेडियस हो गई थ्री बाई टू सेंटीमीटर, ठीक है, ऐसे। एंड और साथ में पूरे की जो लेंथ है वो क्या है इस मॉडल की, वो है ट्वेल्व सेंटीमीटर, यहां से लेकर के और नीचे तक ये पूरे की पूरे मॉडल की लेंथ है ट्वेल्व सेंटीमीटर, ट्वेल्व सेंटीमीटर। उसके बाद क्या दिया इसने, जो हाइट है कोन की वो क्या है टू सेंटीमीटर ईच, तो ये है टू सेंटीमीटर, ठीक। अब कहता क्या है देखिए, तो नीचे वाले की भी टू सेंटीमीटर है हाइट, ये टू सेंटीमीटर।
अब निकालना क्या है, देखिए ये कहता है find the volume of air contained in the model that Rachel made. तो रचेल ने जो मॉडल बनाया है इसके अंदर जो एयर आएगी उसका वॉल्यूम आपको निकालना है। तो कैसे निकालेंगे बच्चों, आप क्या करो, इस मतलब इस सिलेंडर का वॉल्यूम निकाल लीजिए और कोन, दोनों कोन का वॉल्यूम निकाल करके उसमें जोड़ दीजिए, तो पूरे के पूरे मॉडल का वॉल्यूम निकल जाएगा। अब देखते हैं सिलेंडर की जो हाइट है वो कितनी बचती है, टू तो ऊपर से कट गई कोन की और टू नीचे से, फोर कट गई, तो सिलेंडर की हाइट बचती है यहाँ ये एट सेंटीमीटर, क्योंकि ये सारी बारह थी ना, बारह में से फोर कट गई तो ये हो गई एट सेंटीमीटर, ठीक है। अब रेडियस दोनों की सेम है, कोन की भी और सिलेंडर की भी, तो volume of air in the model, volume of air in the model क्या होगा, इन the model, इस मॉडल के अंदर जो एयर का जो वॉल्यूम है वो क्या होगा, volume of cylinder, volume of cylinder plus क्या करोगे आप, plus two time into volume of क्या, कोन। क्यों ये टू टाइम क्यों होगा बच्चों, दो गुना क्यों होगा, क्योंकि ये दो कोन है आपके पास। तो देखो कैसे होगा, सिलेंडर का वॉल्यूम कैसे निकालते हैं, पाई आर स्क्वायर, आर कितनी सिलेंडर की, दोनों की ही थ्री बाई टू है रेडियस, तो थ्री बाई टू का स्क्वायर कर देंगे आप लोग, pi r square h, h कितनी है सिलेंडर की, एट सेंटीमीटर है, तो plus two time volume of each cone, तो कोन का volume one by three pi r square, r कितनी है इसकी भी थ्री बाई टू का स्क्वायर, और इंटू में एच कितनी है कोन की, एच है कोन की टू सेंटीमीटर, ठीक है, दोनों को जोड़ देते हैं। तो बच्चों कॉमन क्या क्या हो गया इन दोनों में से, पाई हो गया, थ्री बाई टू का स्क्वायर हो गया यानी कि नाइन बाई फोर ये निकाल देते हैं, और साथ में क्या निकल दे, निकाल देते हैं, देखो टू इंटू में टू, यहां फोर है ना, यहां एट है, तो क्या कॉमन निकलेगा, यहां पर निकलेगा फोर इसमें से भी निकल सकता है और टू इंटू टू फोर इसमें से भी निकल सकता है, तो फोर भी कॉमन निकाल दिया। तो अब बचा क्या, देखिए यहाँ पाई भी निकल गया, थ्री बाई टू का स्क्वायर भी निकल गया, एट में से फोर निकाल दिया तो यहां तो बच गया टू प्लस यहां क्या बचा, पाई भी निकल गया, ये टू बाहर आ चुका है, टू इंटू टू, तो बचा क्या, यहां पर वन बाई थ्री बचता आपके पास, वन बाई थ्री, पाई भी आ गया और थ्री बाई टू का स्क्वायर भी बाहर आ गया, ठीक है, तो ये बच गया आपके पास। तो देखो क्या बनता है, ये, ये हो गया फोर से आपका फोर कैंसिल, तो नाइन पाई, नाइन पाई और इंटू में ये क्या हो गया, तीन दूनी छह और एक सेवन, सात बटे तीन, ऐसे लिख सकते हैं आप। तो अब पाई की वैल्यू रख दीजिए, नाइन इंटू में twenty two by seven pi की वैल्यू, और into seven by three, seven से आपका सेवन कैंसिल, थ्री थ्री जा नाइन, तो बाईस दिया छियासठ, छियासठ सेंटीमीटर क्यूब, क्योंकि सेंटीमीटर में दे रखा था ना सब कुछ, तो ये आ जाएगा इस मॉडल का वॉल्यूम। तो इस प्रकार से कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में इसने क्या दिया है भाई, एक गुलाब जामुन है, contain sugar syrup up to about thirty percent of its volume. Question number third में कहता है कि जो गुलाब जामुन है उसके अंदर क्या होती है, शुगर होती है। तो शुगर का सिरप है कितना, 30%, ठीक है। अब इसने कहा कि find approximately how much syrup would be found in 45 gulab jamun each shape like a cylinder with two hemispherical ends with length 5 centimetre and diameter 2.8 centimetre. तो देखिए मैं क्या करता हूं, इस गुलाब जामुन की शेप बना लेता हूं बच्चों। क्वेश्चन नंबर थर्ड में कहता क्या है ये, पहले मैं इसकी शेप बनाता हूं फिर समझाता हूं आपको। तो ये हो गई गुलाब जामुन, बीच में से कैसी बताई इसने, सिलेंड्रिकल ऐसे है। तो गुलाब जामुन होती भी बीच में से सिलेंड्रिकल ही है, जो वो लंबाई वाली होती है आपकी, और गोल टाइप में भी होती है लेकिन वो नहीं। अब ये बात किसकी कर रहा है, इस टाइप वाले की बात कर रहा है, ठीक है। और ये तो सिलेंडर के के टाइप के बीच से, और फिर यहां पर क्या लगाए गए हैं, हेमिस्फेरिकल एंड्स लगाए गए हैं यहां पर, इस प्रकार से ऐसे हेमिस्फीयर लगाए गए हैं। तो ये हो गई आपकी गुलाब जामुन। अब ये हो गया दोनों का सेंटर, हेमिस्फीयर का भी और सिलेंडर का भी। अब ये जो यहां पर है आपके पास, जो इंटायर लेंथ थी पहले इसकी, ये यहां से लेकर के यहां तक, अगर मान लीजिए सेंटर यहां ले लेते हैं, तो ये जो थी ये सारी कितनी थी आपके पास, यहां से और यहां तक, ये जो आपके पास पूरी गुलाब जामुन की जो लेंथ है ये कितनी है, ये है 5 सेंटीमीटर। तो पूरी की पूरी 5 सेंटीमीटर। और जो डायमीटर है, ये जो एंड्स हैं या फिर सिलेंडर का जो डायमीटर है वो कितना है, 2.8 सेंटीमीटर। तो रेडियस कितनी हुई बच्चों, रेडियस हो गई 1.4 सेंटीमीटर। ये हो गई रेडियस 1.4 सेंटीमीटर दोनों की, सिलेंडर की भी और हेमिस्फीयर की भी, ठीक है। तो अब देखते हैं ये सिलेंडर जो है, सिलेंडर की हाइट कितनी बचती है, ये देख लेते हैं। तो सिलेंडर की हाइट बचेगी, अगर मैं इस पूरी 5 में से, इसकी पूरी लंबाई में से 1.4 इधर से गया, ये यहां से यहां तक, और 1.4 इधर से गया, तो 2.8 कट गया ना। तो 2.8 को 5 में से सब्ट्रैक्ट करेंगे, 5.0 में से 2.8 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो बचा क्या, 2, यहां पर 4 माइनस टू यानी कि 2, 2.2 सेंटीमीटर बचती है क्या, यहां से लेकर के और यहां तक, यानी सिलेंडर की हाइट 2.2 सेंटीमीटर जो सिलेंड्रिकल पार्ट है, ठीक है। तो अब इसका वॉल्यूम कैसे निकाल लेंगे हम, वॉल्यूम निकालेंगे सिलेंडर का वॉल्यूम प्लस हेमिस्फीयर के वॉल्यूम को हम 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि ये 2 है, तो पूरी का वॉल्यूम आ जाएगा। तो volume of one gulab jamun, volume, volume of one piece of gulab jamun या वन गुलाब जामुन, ऐसे गुलाब जामुन कैसे निकालने बच्चों, इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, volume of cylindrical part, volume of cylindrical part of gulab jamun plus 2 time volume of hemisphere, hemispherical part भी कह सकते हैं, हेमिस्फेरिकल पार्ट। तो ऐसे कर देंगे। तो देखो बच्चों, सिलेंडर का वॉल्यूम कैसे निकालते हैं हम, pi r square h plus अब टू टाइम हेमिस्फीयर का कैसे निकालते हैं, two by three pi R की क्यूब, या ये भी कह लीजिए आप पूरे स्फीयर का भी कर सकते हैं वॉल्यूम, हाफ ये हाफ ये पूरा का पूरा, यानी four by three pi R की क्यूब कह सकते हैं इसको, ठीक है। अब आप लोग क्या करिए, इसमें से कॉमन निकाल लीजिए जो जो निकलता है। एक तो पाई निकलता दोनों में से, एक सेम है, और रेडियस भी दोनों की सेम है, तो आर स्क्वायर है, यहां आर की क्यूब है, तो आर का स्क्वायर निकाल लीजिए, बस निकल गया। अब यहां बच गया एच, एच किसकी, सिलेंडर की, यानी कि कितनी, 2.2 सेंटीमीटर है, तो यहां रख दीजिए, बच गया एच 2.2, यानी 22/10 कह सकते हैं, पॉइंट हटा दिया आपने, बाईस बटे दस प्लस, और क्या बचा आपके पास, यहां बच गया फोर बाई थ्री बच गया ना, four by three, pi R square तो कॉमन निकल गया था, और एक आर बच गया, आर कितनी है, आर, चलो आप आर ही लिख लीजिए, अभी आर लिख दिया मैंने, ठीक है। अब देखो ये क्या बनता है आपके पास, तो आपने क्या किया, pi R square H common निकाल दिया, आपने एच की वैल्यू रख दी यहां पर, और प्लस में फोर बाई थ्री बच गया यहां पर, और आर ऐसे ही लिख दिया, अभी आर बचा हुआ है, अब रख दीजिए सारी वैल्यूज। तो पाई की जगह क्या रखिए, पाई बाईस बटे सात, twenty two by seven, R square, R कितनी है दोनों की ही, आर है बच्चों 1.4 सेंटीमीटर, ये लिखी हुई मैंने, तो इसका स्क्वायर यानी फोर्टीन बाई टेन ऐसे कर लेते हैं, स्क्वायर है तो फोर्टीन बाई टेन अगेन से लिख दिया मैंने, ठीक है। इंटू में ट्वेंटी टू बाई टेन, बाईस बटे दस, और फिर प्लस फोर बाई थ्री को तो as it is four by three, और इंटू में आर कितनी है वही one point four by one point four है तो फोर्टीन बाई टेन लिख लेते हैं, फोर्टीन अपॉन में टेन, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपके पास, देखिए इसको अभी काटना मत, और काटना चाहे तो काट भी सकते हैं, सात दूनी चौदह ऐसे कर लिया, बाईस दूनी चवालीस मल्टीप्लाई बाई फोर्टीन है, नीचे है आपके पास हंड्रेड, टेन इंटू टेन, और यहां देखिए ये कितना हो गया twenty two by ten plus चौदह चौके छप्पन, यहां पर छप्पन अपॉन में थर्टी हो गया, ठीक है, ऐसे हो गया। अब इसका एलसीएम ले लीजिए आप, एलसीएम बनेगा तो क्या होगा बच्चों, forty four into fourteen upon hundred, और इंटू में यहां एलसीएम थर्टी आ गया ना, तो थर्टी एलसीएम ले लिया आपने, टेन से डिवाइड करोगे तो थ्री, बाईस तीन छियासठ, छियासठ हो गया, प्लस थर्टी कट गया, छप्पन हो गया यहां पर, ठीक है। अभी एक गुलाब जामुन का हम वॉल्यूम निकाल रहे हैं, तो ये हो जाएगा आपके पास कितना, चौदह चौके छप्पन, और यहां पर चौदह चौके छप्पन और पांच इकसठ, ठीक है, अपॉन में हंड्रेड, और इंटू में ये क्या हो गया, छह और छह बारह, छह पांच ग्यारह और एक बारह, अपॉन में थर्टीन, ठीक है, इस तरीके से आ गया। ये सेंटीमीटर क्यूब एक गुलाब जामुन का वॉल्यूम आ गया। अब ये कितनी गुलाब जामुन है, ये है थर्टी फोर्टी फाइव। तो आप अभी तो एक का निकाला है ना, वॉल्यूम ऑफ, अब निकाल लीजिए फोर्टी फाइव जितनी की जितनी है ये सारी की सारी, वॉल्यूम ऑफ फोर्टी फाइव गुलाब जामुन, ठीक है।
गुलाब जामुन। तो अब ये सबका निकालेंगे तो ये तो एक का था, 45 का निकालेंगे तो ज्यादा होगा, तो ज्यादा के लिए मल्टीप्लाई करेंगे इस वॉल्यूम को। क्या था वॉल्यूम, ये था आपके पास 616 अपॉन में 100 और इंटू में 122 अपॉन में क्या है 30 और इंटू में 45, ये हो गया बच्चों। ठीक है, इतने सेंटीमीटर क्यूब हो गया। ये आ गया सारी की सारी 45 गुलाब जामुन का वॉल्यूम। अब क्या कहता है कि इसके अंदर कितना शुगर सिरप है, 30%। तो शुगर सिरप कैसे निकालना है कि शुगर सिरप का वॉल्यूम क्या होगा। तो आप ये तो पूरा का पूरा क्या है, सभी गुलाब जामुन का वॉल्यूम है बच्चों, और इसमें चीनी कितनी है, शुगर सिरप कितना है, 30%। तो आप इस वॉल्यूम का 30% निकल, निकाल दीजिए, बस शुगर सिरप आ जाएगा आपके पास, कितना शुगर सिरप होगा इसमें। ठीक है, तो कैसे करेंगे आप लोग, तो देखिए तो <clears throat> किस प्रकार से निकाल लेंगे। तो वॉल्यूम ऑफ शुगर सिरप लिखेंगे यहां पर, volume of sugar syrup, sugar syrup किस तरह से निकाल लेंगे, कितना है इसमें 30%, तो उसका परसेंटेज हटाइए 30/100 और इंटू में आप इस पूरे वॉल्यूम का 30% निकाल लेंगे ना, जितना वॉल्यूम आया था, ये वॉल्यूम कितना था 616 अपॉन में 100, तो कैलकुलेशन में थोड़ी सी लंबाई हो जाती है, 122/30 और इंटू में क्या है 45, ऐसे हो गया। तो बच्चों देखो ये क्या बन गया, 30 से आपका 30 कैंसिल हो गया। ठीक, अब बस करना क्या है आपको, मल्टीप्लाई कर देनी है, थोड़ी लंबी कैलकुलेशन है। तो मल्टीप्लाई करने के लिए क्या करते हैं आप लोग, देखिए इसमें मल्टीप्लाई करने के लिए 100, ये जो है 616 की और 122 की मल्टीप्लाई कर देता हूं मैं यहां पर, 616 और 122, क्योंकि लंबी कैलकुलेशन बनती ही है बच्चों, इसमें काटेंगे तो फिर थोड़ी सी दिक्कत रहेगी, फिर डिवाइड करने में समस्या आएगी। ठीक है, आप जैसे नाइन, नौ, नौ, नौ से काट सकते हैं तो यहां पर बीस पंजे सौ हो जाएगा, तो फिर भी थोड़ा सा आप इसकी बजाय ऐसे ही कर लीजिए, दो छीके बारह, दो एक दो एक तीन, दो छीके बारह, ऐसे ही बारह सौ बत्तीस, यहां पर बारह सौ बत्तीस, और फिर से क्या करेंगे आप छह सौ सोलह, छह एक छह जोड़ेंगे तो दो तीन दो पांच, छह तीन नौ और दो ग्यारह और एक, छह तीन नौ और दो ग्यारह, दो और दो चार और एक पांच, छह और एक सात, ऐसे हो गया। अब इसकी किससे 45 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो 45 से और कर दीजिए, तो 45, पांच दूनी दस, पंजो पंजो पच्चीस छब्बीस, पांच एकम पांच और दो सात, पंजो पंजो पच्चीस, पांच सत्ते पैंतीस और दो सैंतीस। इसके बाद 4 से कीजिए, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, चार एकम चार और दो छह, उसके बाद चार पंजे बीस, चार सत्ते अट्ठाईस और दो तीस, ऐसे हो गया। और ये हो गया जीरो आठ छह चौदह, सात और एक आठ, छह और पांच ग्यारह, सात और एक आठ, तीन और तीन, ये हो गया बच्चों। और इसके अपॉन में क्या है, ये हंड्रेड इंटू हंड्रेड यानी कि टेन थाउजेंड, ये हो गया टेन थाउजेंड। तो बच्चों ये जीरो एक तो हो गई कैंसिल, कितने स्थान छोड़ने चाहिए अब तीन, तो तीन स्थान छोड़िए, three three eight point one eighty one eight four, क्या हो गया three three eight point one eight four, ठीक है, one eight four centimetre cube. ये क्या आ जाएगी उसके अंदर, शुगर सिरप यानी कि चीनी की मात्रा। तो लगभग हम इसको है ना अगर नियर अबाउट में बोलें तो क्या बोलेंगे, ये इसने कहा है देखो भाई contain sugar syrup up to about thirty percent of its volume, find approximately how much syrup would be found in forty five gulab jamun. तो लगभग अगर, अगर हम बोलें तो कितना शुगर सिरप है इसमें, नियरली कितना, नियरली three thirty eight centimetre cube कह सकते हैं, नहीं तो यूं का यूं भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो इतने सेंटीमीटर क्यूब शुगर सिरप होगा, ठीक है, फोर्टी फाइव गुलाब जामुन में। तो बच्चों ये क्वेश्चन नंबर आपका थर्ड कंप्लीट होता है। उसके बाद फोर्थ में इसने क्या दिया आपको, क्वेश्चन नंबर फोर्थ में कहता है, इसने कहा एक पेन स्टैंड है और made up of wood in the shape of a cuboid with four conical depression to hold pens. तो देखिए कैसे है, यहां पर इस तरह का एक फिगर है बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर्थ में एक क्या है, पेन स्टैंड है और वो वुड से बना हुआ है और किस तरह की शेप है उसकी, क्यूबॉइड। तो बच्चों बना लेते हैं इस प्रकार से, मान लेते हैं ये क्या है आपके पास, एक क्यूबॉइड बनना बनाते हैं, ठीक है। क्यूबॉइड आप जानते हैं फिगर बनाना, क्यूब क्यूबॉइड का इस प्रकार से ड्रॉ कर लेते हैं फिगर। तो ये हो गया आपके पास एक क्यूबॉइड की शेप में क्या, लकड़ी का एक प्रकार से पेन स्टैंड बनाना बच्चों, ठीक है। तो यहां पर क्या कहा इसने कि इसके अंदर जो है चार कोनिकल डिप्रेशन बने हुए हैं इस प्रकार से, ठीक है, फोर कोनिकल डिप्रेशन ऐसे, एक ये हो गया, एक ये हो गया मान लीजिए, एक ये हो गया और इसी प्रकार से एक ये हो गया, ठीक है। लकड़ी का बना हुआ था, इसमें क्या बना दिए, चार कोनिकल डिप्रेशन बना दिए, कोन की शेप के बना दिए, ठीक है। तो ये कोन है एक प्रकार से, यूं ये बनाए हुए हैं इस तरह तरीके से, ये ऐसे हैं ये, ठीक है। तो इस प्रकार से ऐसे खड्डे से बना दिए कोन के शेप में। अब ये पेन खड़े करने हैं इसके अंदर, ये पेन स्टैंड है एक प्रकार से, यहां पर पेन लगाने हैं आपको, ठीक है, चारों में। तो अब कहता क्या है देखो आगे, इसने कहा है कि भाई इसकी जो शेप थी, ये जो क्यूबॉइड है, इसकी लेंथ ब्रेथ और हाइट कितनी है, फिफ्टीन सेंटीमीटर और ten centimetre and three point five centimetre. Length तो है इसकी फिफ्टीन सेंटीमीटर, उसके बाद बाद जो ब्रेथ कहता है, ब्रेथ कितनी देर की इसने, ब्रेथ दी है टेन सेंटीमीटर, टेन सेंटीमीटर, और हाइट कितनी है, हाइट है बच्चों आपके पास थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर यानी thirty five by ten centimetre कह सकते हैं, पॉइंट हटा दीजिए। तो ये हो गई इसकी लेंथ, ब्रेथ और हाइट, ठीक है। अब ये मतलब सॉलिड है, लकड़ी से बना हुआ। अब इसमें ये जो पेन स्टैंड बनाए हैं ना, ये जो पेन स्टैंड है इस शेप में है, कोन की शेप में, यहाँ बना देता हूँ मैं एक बार इस प्रकार से, ठीक है। अब ये जो पेन स्टैंड है इस तरीके से है, ठीक है। और पेन स्टैंड जो कोनिकल है इसके बारे में क्या बताया इसने, ये बताया है the radius of each of the depression is zero point five centimetre. जो रेडियस है इनकी ये, ये कितनी है 0.5, यानी कि पॉइंट हटा दीजिए, फाइव बाई टेन सेंटीमीटर ये हो गई। और हाइट कितनी है इसकी, हाइट दे रखी है बच्चों which is open, इसने बताया है the radius of each of the depression is 0.5 centimetre and depth is 1.4 centimetre. ये जो डेप्थ है यानी कि इसकी जो ऊंचाई है ये है 1.4 यानी कि 14 बाई टेन सेंटीमीटर, ऐसे कह दिया इसने 14 बाई टेन सेंटीमीटर। अब हमें निकालना क्या है, find the volume of wood in the entire stand. इस स्टैंड के अंदर क्या करना है, इसका पूरा वॉल्यूम निकालना। कब, जब इस प्रकार के खड्डे से खोद करके इसमें से, ठीक है, कोनिकल, और इसमें से ये लकड़ी बाहर निकाल दी। तो आप जब ये लकड़ी बाहर निकाल दी और पेन स्टैंड यानी ये पेन टांगने के लिए ये पर जगह बन गई, डिप्रेशन बन गए, तो फिर ये बाकी की जो लकड़ी बची है ना उसका वॉल्यूम निकालना। तो आप कैसे निकाल लेंगे, पूरे क्यूबॉइड के वॉल्यूम में से इन चारों डिप्रेशन का वॉल्यूम घटा देंगे, कोन की टाइप के जो हैं, यानी कि चार से मल्टीप्लाई करके और एक कोन का वॉल्यूम की चार से मल्टीप्लाई करके क्यूबॉइड के वॉल्यूम से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो आपका टोटल जो लकड़ी बचती है इंटायर उसका वॉल्यूम निकल जाएगा, ठीक है। तो आप लिखोगे volume of entire wood, volume of entire wood, entire wood यानी जो लकड़ी बची है ना उसका वॉल्यूम कैसे निकाल लेंगे फिर जो बची हुई है, ठीक है, is equal to क्या लिखेंगे, volume of cuboid, volume of cuboid plus minus क्या करेंगे, four into volume of each cone, volume of each cone. तो प्रत्येक कोन का वॉल्यूम की चार से मल्टीप्लाई करके क्यूबॉइड के वॉल्यूम में से घटा देंगे। तो क्यूबॉइड का वॉल्यूम कैसे निकालते हैं बच्चों, L into B into H, यानी फिफ्टीन एल है, बी क्या है, बी है टेन और इंटू एच कितनी है thirty five by ten, thirty five upon ten minus आप कोन का वॉल्यूम कैसे निकालते हैं, वन बाई थ्री और फोर कोन है तो फोर लिख दीजिए, four into one by three pi r square h, pi कितनी लें twenty two by seven, r square, r कितनी है कोन की फाइव बाई टेन, यानी वन बाई टू भी कह सकते हैं आप, काटेंगे तो वन बाई टू का स्क्वायर पाई आर स्क्वायर, ठीक है ना, वन बाई टू का स्क्वायर और इंटू में एच कितनी है ये रही फोर्टीन बाई टेन, ठीक है, पॉइंट हटा रखा आपने तो फोर्टीन बाई टेन ऐसे आ गया। तो देखो ये क्या बनता है, टेन से टेन आपका कैंसिल हो गया, अब यहां पर देखो क्या बच गया आपके पास, यहां पर हो गया फिफ्टीन इंटू थर्टी फाइव, ऐसे ही लिख लीजिए fifteen into thirty five minus यहां पर अभी ऐसे ही लिख लीजिए फोर इंटू वन यानी फोर बाई थ्री लिख लीजिए, और इंटू में ट्वेंटी टू बाई सेवन भी लिख लीजिए, और वन का स्क्वायर वन और टू का स्क्वायर फोर और इंटू में फोर्टीन बाई टेन लिख लीजिए, ठीक है। अब ध्यान से देखो बच्चों, फोर से आपका फोर कैंसिल हो गया, सात दूनी चौदह, दो हो गया यहाँ पर। अब काट तो सकते हैं यहाँ पर, लेकिन फिर डिवाइड करने वाली फिर समस्या होगी आपको, तो इसलिए इसको काटिए मत। अभी आप लोग क्या कीजिए, यहां पर मल्टीप्लाई कर लीजिए। मल्टीप्लाई करेंगे तो कैसे, पंद्रह पंजे पचहत्तर, पंद्रह ते पैंतालीस और सात बावन, ऐसे कर दिया आपने, माइनस बाईस दूनी चवालीस बच गए ना ऊपर चवालीस, और नीचे क्या है बच्चों आपके पास तीन गुणा में दस यानी कि तीस, ऐसे हो गया। तो जब एलसीएम थर्टी लेकर के आप इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं, थर्टी हो गया, यहां पर थर्टी की इससे मल्टीप्लाई होगी ना, तीन पंजे पंद्रह, तीन दूनी छह सात, तीन पंजे पंद्रह, और एक जीरो भी लगेगी, ठीक है, मल्टीप्लाई कर दी थर्टी से इसकी, माइनस फोर्टी फोर और अपॉन में थर्टी, तो घटाइए दस में से चार छह, उसके बाद यहां पर बचता है फोर, ठीक है, तो फोर माइनस फोर यानी कि जीरो, उसके बाद seven five one, seven five and one, इस प्रकार से। और नीचे क्या है बच्चों थर्टी, थर्टी को लिख लीजिए टेन इंटू थ्री, तो दस के नाम की तो पॉइंट छूट जाएगा ऊपर, पंद्रह सौ सत्तर पॉइंट छह, और नीचे क्या है तीन, तीन से डिवाइड कर दीजिए, तीन पंजे पंद्रह, तीन दूनी छह, फिर एक बचता है तीन तिया नौ, फिर एक बच गया, तो अब तीन पंजे पंद्रह, लगभग पांच हो गया ना यहां पर पांच, तीन पंजे पंद्रह, फिर एक, फिर तीन तिया नौ, फिर आगे आगे ऐसे ही चलता रहेगा, तो सेंटीमीटर क्यूब, बस यही आपका वॉल्यूम आ जाएगा जो बची हुई लकड़ी है। तो इस प्रकार से पूरा हो जाएगा। उसके बाद तो जो क्वेश्चन नंबर फाइव है बच्चों, देखो उसमें क्या है, आपके पास एक कोनिकल वेसल है, ये ये है कोनिकल वेसल, और इसके बारे में क्या कहता है देखिए, इस तरह से है, ये बर्तन है एक, और ये है इस प्रकार से ऐसे है, ठीक है। और इसके अंदर क्या दिया इसने, इसने दिया बच्चों कि इसकी जो रेडियस है वो कितनी है, फाइव सेंटीमीटर, ठीक है, और इसकी हाइट जो है वो कितनी है, एट सेंटीमीटर, ये हो गई एट सेंटीमीटर की हाइट। अब ये पानी का भरा हुआ है, ठीक है, अप टू ब्रिम, ब्रिम का मतलब पूरा पूरा पानी से भरा हुआ है। अब इसके अंदर क्या कर, कहता है कि आप शीशे की छोटी छोटी लीड शॉट डालते हैं, लीड शॉट मतलब शीशे की छोटी छोटी गोलियां ऐसे ऐसी, ठीक है, यहां पर एक गोली बना दी मैंने, और इसकी जो रेडियस है इसकी, इस लीड शॉट की, वो कितनी है, जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो आप लोग क्या कर लीजिए, जब रेडियस दे रखी है जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, तो अब ये कहता है भाई इसके अंदर जो रेडियस 0.5 सेंटीमीटर है तो आप इसके पॉइंट हटा लीजिए पहले, फाइव बाई टेन कर लीजिए, जीरो पॉइंट फाइव का पॉइंट हटाएंगे तो वन बाई टू सेंटीमीटर। तो ऐसी ऐसी गोलियां डालने से इसका कितना पानी बाहर आ जाता है, वन बाई फोर। ये नहीं पता कितनी दस संख्या में डाल लीजिए, वन बाई फोर वाटर बाहर आ जाता है। तो ये जो वन बाई फोर वाटर पानी का हिस्सा होगा, मतलब वन बाई फोर्थ पार्ट होगा, वो क्या होगा, ये जितनी भी गोलियां डाली है ना उन्हीं का तो वॉल्यूम होगा ये। क्यों? क्योंकि जब ये गोलियां डालेंगे जितना पानी हटेगा वो किसकी वजह से हटेगा, इन्हीं की वजह से। तो जो भी वन बाई फोर्थ आएगा इसका, वो इन सभी गोलियों का वॉल्यूम होगा, इस टाइप की जितनी डाले जाएंगे। तो इसलिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप लोग क्या कर लीजिए, वॉल्यूम ऑफ वेसल निकाल लीजिए, volume of conical vessel, conical vessel. तो इस कोनिकल वेसल का जो वॉल्यूम होगा वो क्या होगा, वन बाई थ्री, कोन का वॉल्यूम ऐसे निकालते हैं, pi one by three pi R square H, R क्या है इसकी फाइव है, तो फाइव स्क्वायर और इंटू में एच कितनी है एट, ठीक है। तो ये हो गया कितना, इसको पाई में ही रख लीजिए अभी, तो क्या होगा, पांच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस अठे दो सौ, टू हंड्रेड पाई और अपॉन में थ्री सेंटीमीटर क्यूब। ये पूरे पूरे बर्तन का आ गया। अब इसका कितना हिस्सा पानी का बाहर आ जाता है, वन बाई फोर। तो आप क्या लिखोगे, जो गोलियों ने निकाला है वो गोलियों का वॉल्यूम होगा ना, वन बाई फोर जो भी इसका हिस्सा होगा, तो volume of all lead shots आ जाएगा, वो volume of all lead shots, lead shots, ये जितनी गोलियां निकल डाली उनका वॉल्यूम कितना आया, कितना पानी हटाया इन सभी गोलियों ने मिलकर के, जैसे ऐसे ऐसे ये अनेक गोलियां हैं इस प्रकार से, तो इन सबका वॉल्यूम कितना आया, क्योंकि इस वॉल्यूम का वन बाई फोर पार्ट बाहर आ गया, किसका, ये जितना वॉल्यूम था इस बर्तन का, इसका वन बाई फोर निकाल लीजिए, one by four two hundred pi upon में थ्री, तो क्या हो गया बच्चों, ये हो गया फिफ्टी, तो फिफ्टी अपॉन में फिफ्टी पाई अपॉन में थ्री सेंटीमीटर क्यूब, ये आ गया ना सारी गोलियों का वॉल्यूम। क्यों? क्योंकि इन सबने इतना हिस्सा वन बाई फोर्थ पार्ट इसका बाहर निकाल दिया, ठीक है। अब आप लोगों को यह बताना है ये कितनी डाली थी, तो एक आप शॉर्ट लीड शॉट का वॉल्यूम निकाल लीजिए, volume of one lead shot, lead shot, एक का वॉल्यूम का आप एक शॉट का मतलब जो लीड शॉट है उसका वॉल्यूम कैसे निकालने हैं, क्योंकि ये स्फेरिकल है तो कैसे निकालते हैं स्फीयर का volume, four by three pi, pi को यूं की यूं रखिए, आर की क्यूब वन बाई टू की क्यूब, तो वन बाई टू की क्यूब, तो ये हो गया क्या four by three pi, one की क्यूब तो वन ही होगा और टू की क्यूब हो गया एट, तो हो गया चार दूनी आठ, यानी ऊपर तो पाई इंटू वन पाई बचता है और नीचे तीन दूनी छह, सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। अब देखो एक गोली का आ गया और ये क्या है, उन सभी गोलियों का वॉल्यूम है। तो नंबर ऑफ लीड शॉट कैसे निकालेंगे आप, number of lead shots, lead shots कैसे निकलेंगे बच्चों, ये जितना सारा का सारा वॉल्यूम था फिफ्टी पाई बाई थ्री, इसको क्या करें, एक जो लीड शॉट है उसके वॉल्यूम से डिवाइड कर दें तो गोलियों की संख्या आ जाएगी ना। सारी गोलियों का वॉल्यूम को एक गोली के वॉल्यूम से डिवाइड कर देंगे तो नंबर ऑफ मतलब लीड शॉट सारी की सारी निकल जाएंगी। इसे डिवाइड करेंगे ना तो पाई तो नीचे आएगा और ये सिक्स चला जाएगा कहां पर, पाई तो नीचे सिक्स चला गया ऊपर, तो पाई से पाई हो गया कैंसिल, तीन दूनी छह और पचास दूनी सौ, तो यह आ जाएगा हंड्रेड लीड शॉट आ जाएंगे आपकी, ठीक है। बस यही बताना था आपको।
तो बच्चों जो बचे हुए क्वेश्चन हैं वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।